आज मैं आपके साथ जो स्टॉक एनालाइज करने वाला हूं वो है fortis. ये है एक SHORT TERM OPPORTUNITY। ये वीडियो ठीक तरीके से देखिए ताकि सारी चीजें, इंपॉर्टेंट लेवल्स, रिस्क मैनेजमेंट, ये सारी चीजें आपको ठीक तरीके से समझ में आ जाए। अब देखिए मेरे पीछे आपको ये fortis का chart दिख जाएगा। बेसिकली ये डेली chart है, जैसे मैंने कहा SHORT TERM OPPORTUNITY है, तो SHORT TERM OPPORTUNITY के लिए तो हम SHORT TERM वाला chart देखते हैं, लेकिन मैं आपको मंथली chart से लेके आता हूं नीचे, यानी एक जनरल आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा इस स्टॉक के बारे में, और फिर बाद में SHORT TERM वाला OPPORTUNITY भी देख लेंगे। अब देखिए 2007 से अब तक का chart आपको स्क्रीन पे फिलहाल दिख जाएगा। तो वो एक चीज आपको दिखेगी, ये बेसिकली ये स्टॉक एक, अ, इतने सालों से एक steady kind of an up trend में बना हुआ है। तो ये लाइंस मैंने प्लॉट कर दिया, आपको दिखेगा कि ऊपर की तरफ ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो ये पॉजिटिव सी बात है। अब लेटेस्ट वाला अगर देखते हैं, यानी पिछले दो तीन साल का अगर मैं chart ये देखता हूं, ये जूम कर लेता हूं, यानी आपको ठीक तरीके से दिख जाएगा। ये देखिए अब ये 2020 से अब तक का chart है। तो बेसिकली आपको एक चीज समझ में आ जाएगी कि कोविड के फॉल के बाद स्टॉक में एक बड़ी खासी, एक बढ़िया सी अपमूव देखने को मिली। तो, अ, सौ रुपए से ये स्टॉक ऊपर में तीन सौ दस रुपए तक ऊपर चला, और तब से ये स्टॉक यानी पिछले एक डेढ़ साल से ये स्टॉक, ये देखिए, ये इस तरीके के एक sideways kind of a trend में बना हुआ है। ये दिख रहा है आपको, ये देखिए, तो ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, पूरा रेंज बाउंड ट्रेड है, ये आपको क्लियरली दिख जाएगा। एग्जैक्ट लेवल्स भी देखते हैं इस रेंज की क्या है। ये देखिए, अब मैं यहाँ पे लेवल्स प्लॉट कर देता हूं। अब हॉरिजॉन्टल लाइन सिलेक्ट कर लेते हैं, नीचे की सपोर्ट आइडेंटिफाई करेंगे, 219, 220 इस तरीके का नीचे की तरफ एक सपोर्ट बना हुआ है, ये देख पाएंगे आप। और ऊपर की तरफ ये देखिए, ये एक रेजिस्टेंस बना हुआ है 313 के आसपास। ये देखिए, इसको मैं रेड कर देता हूं, यानी आपको ये क्लियरली दिख जाएगा। 313 उसके ऊपर का भी एक लेवल है, एक ही सेकेंड, ये 313 एक लेवल है और इसके ऊपर है 316। ओके, 316, एक ही सेकेंड, 316 करेक्ट। तो 313 और 316 इस तरीके का ऊपर की तरफ इस स्टॉक में रेजिस्टेंस बना हुआ है। और कितने समय से है, तो पिछले आप देख सकते हैं डेढ़ साल का ये समय। तो मंथली chart पे हमें क्या समझ में आ गया, तो मंथली chart पे एक चीज समझ में आ गई कि ये स्टॉक एक कंटिन्यूएशन पैटर्न बना रहा है, अभी तक बना नहीं है, एक अपमूव, उसके बाद ये वाला साइडवेज कंसोलिडेशन, और आगे जाते हुए जब भी ये ब्रेक करेगा ऊपर की लेवल, तब इसमें कंसोलिडेशन वाला पैटर्न बनेगा। तो ऊपर वाली लेवल्स कौन सी इंपॉर्टेंट है, तो वो भी मैं यहाँ पे लिख देता हूं, एक ही सेकंड, ये देखिए, तो ये रेजिस्टेंस मैं यहाँ पे लिख देता हूं, आपको रेफरेंस के लिए वो ज्यादा बेहतर होगा। ये रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस एट 313, 316 इस तरीके का, ये देखिए 313, 316 इस तरीके का रेजिस्टेंस है इसमें जो हमने वॉच करना है। अब बेसिकली क्या है कि ब्रेकआउट जब आता है, ये मंथली chart है, तो ब्रेकआउट तो पहला डेली chart पे आपको यानी इंट्राडे पे दिखेगा, फिर डेली पे दिखेगा, फिर उसके बाद वीकली पे दिखेगा और उसके बाद मंथली पे बनेगा। तो मंथली chart के लिए तो समय है। तो पहला ब्रेकआउट आपको कहां पे होने वाला है? इंट्राडे और डेली chart पे होने वाला है। तो आपने ये लेवल वॉच करनी बहुत जरूरी है। ये जब भी लेवल ब्रेक करके स्टॉक ऊपर चलेगा, इसके ऊपर का क्लोज देगा, एक वैल्यूड ब्रेकआउट होगा, तो ये स्टॉक बेसिकली एक कंटिन्यूशन पैटर्न फॉर्म करने वाला है, जिसके बाद इसमें जो टारगेट्स हैं वो साढ़े चार सौ से पांच सौ रुपए तक के टारगेट्स इसमें बन जाएंगे। तो ब्रेकआउट के बाद हम एग्जैक्ट इसका detail में एनालिसिस करेंगे, टारगेट क्या होगा वगैरह, वो सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। प्लस आप अगर मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम के मेंबर है तो आपको इसका detail एनालिसिस जो है ऊपर में प्रिसिशन एनालिसिस में भी मिल जाएगा। लेकिन अगर आप मेंबर ना हो तो ये सारी चीजें आपने ध्यान में रखनी है। तो लेवल्स तो हमने आइडेंटिफाई कर ली, मंथली chart पे हमने LONG TERM वाला एक व्यू भी देख लिया। अब चलिए अब डेली chart पे आ जाते हैं। अब ये देखिए ये डेली chart है, ये जो स्टडी मैंने प्लॉट किया ये निकाल देता हूं। अब ये डेली chart है, कंसोलिडेशन जो डेढ़ साल का है वो यहाँ पे भी दिखने वाला है, नो डाउट अबाउट इट। लेकिन सिर्फ एक ही बात है कि ये छोटा हो जाएगा chart, आपको कैंडल्स सही तरीके से दिखेंगी नहीं, क्योंकि ये डेढ़ साल का कंसोलिडेशन हमें एक स्क्रीन में बिठाने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए, तो इस तरीके का ये कंसोलिडेशन है पिछले डेढ़ साल का। तो बेसिकली अब अपॉर्चुनिटी कब बनने वाली है? जब ये ऊपर का लेवल ब्रेक करेगा 313 और 316 का, तो इसमें अपॉर्चुनिटी बनेगी। अब अगर अपॉर्चुनिटी अगर बनती है तो बेसिकली अपॉर्चुनिटी बनने के बाद मैं अगर इसमें एक लॉन्ग ट्रेड बना लेता हूं तो मेरा स्टॉप लॉस कहां पे होना चाहिए? तो जैसे मैंने आपको आ, आपसे इससे पहले भी बहुत बार ये डिस्कस किया हुआ है कि the logic behind stop loss is very simple. The reason for which I got into a trade, if that reason fails, I want to exit. इसका मतलब है अगर ये ब्रेकआउट 316 का लेवल ब्रेक करके स्टॉक ऊपर चल रहा है, इसलिए मैं अगर एक फ्रेश लॉन्ग पोजीशन इसमें बना लेता हूं और ये स्टॉक फिर से ये जो दो लाइन से ये ब्रेक करके नीचे आ जाता है, तो इसका सीधा मतलब है कि मेरा जो ब्रेकआउट है वो फेल हो चुका है। और ब्रेकआउट अगर फेल हो जाता है तो मैंने पोजीशन एग्जिट कर देनी है। तो आपका स्टॉप लॉस कहां पे होगा? तो आपका स्टॉप लॉस वो लेवल के नीचे होगा। तो आपका स्टॉप लॉस 309 होगा, 309। ये ब्रेकआउट 316 का लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक हो गया तो एक लॉन्ग पोजीशन 309 का आपका स्टॉप लॉस। क्लियर, समझ में आ गया? ऊपर में इसमें टारगेट्स क्या बनेंगे तो उसका जो detail एनालिसिस है वो क्लोजिंग पे हम करेंगे और क्लोजिंग बेसिस पे आपको इसका एनालिसिस ऊपर में प्रिसिशन असिस्ट में रेडीमेड मिल जाएगा। तो ये है आज का स्टॉक आपके लिए FORTIS।
और ये फॉर्मेशन जो होता है कंटिन्यूएशन पैटर्न, ये बहुत ही बढ़िया फॉर्मेशन होता है। यानी इससे पहले वाले अगर स्टॉक्स, बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, एक अगर मैं आपको एग्जाम्पल दिखा दूं तो वो है अंबुजा सीमेंट्स का। अंबुजा सीमेंट्स में आप देख सकते हैं इसी तरीके का एक कंटिन्यूएशन पैटर्न बना था। ये देखिए ये वाला, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए ये ऊपर चला स्टॉक, ऊपर चलने के बाद इसमें एक साइडवेज काइंड ऑफ कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद इस स्टॉक ने एक ब्रेकआउट जनरेट कर दिया। मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पे, इससे पहले भी बहुत सारे, अ, ऐसे स्टॉक्स हैं कि जो मैंने एनालाइज करके आपके लिए यहाँ पे दे दिए हैं। ये देखिए इस तरीके का कंसोलिडेशन बना। तो बेसिकली एक अपमूव, कंटिन्यूएशन पैटर्न क्या होता है, तो एक अपमूव, उसके बाद ये देखिए ये साइडवेज वाला कंसोलिडेशन और उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट कहाँ पे होता है, तो 390 के आसपास ये ब्रेकआउट बनता है और स्टॉक कहाँ कैसे चला आप देख सकते हैं। जिस तरीके का एक मूव इसमें देखने को मिला, ये ताकत होती है कंटिन्यूएशन पैटर्न की। तो इसी तरीके से जो लेटेस्ट वाला जो स्टॉक है वो इसी तरीके का एक फॉर्मेशन फिलहाल बना रहा है। और ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं, यानी आप अगर प्रिसिशन असिस्ट ट्रैक करते हो तो ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स आपको मिल जाएंगे। तो उसी तरीके का ये भी एक स्टॉक अपॉर्चुनिटी है, ये है fortis. आज का स्टॉक आपके लिए। ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ बिना भूले शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले कि इस तरीके से ये अपॉर्चुनिटी बन रही है। प्लस एनालिसिस सिंपल होता है। बिना भूले आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी एक नया वीडियो अपलोड होता है आपको तुरंत अपडेट मिल जाए। आपने अगर मेरा मेंटरशिप प्रोग्राम ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, नीचे मेरा नंबर दिया, इस नंबर पे आपका इंटरेस्ट मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मेरी टीम आपके कॉन्टैक्ट में आ जाएगी, एनरोल करा लीजिए, आपको हाथ पकड़ेंगे, आपका आगे लेके जाएंगे, है ना। ग्रो करना है हमें, प्रोग्रेस करना है, वो सबसे इंपॉर्टेंट वाली बात है। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद।